क्या 2024 के लोकसभा चुनाओं में फिर से बीजेपी की आंधी चलेगी या फिर विपक्ष खेल पलट देगा चलिए इस सवाल का जवाब तलाशते हुए सबसे पहले बारिकी से उत्तर प्रुदेश की सियासी नफस को टटोल लेते हैं और करते हैं बात चुनाओं की असी लोकसभा सीटों वाला ये उत्तर प्रुदेश चार जोन में बटा हुआ है पूरवान्चल, अवध, पश्चिमी उत्तर प्रुदेश और बुंदेल खंड तो पहले आपको दिली से सठे पश्चिमी उत्तर प्रुदेश के सियासी समीकरनों से रूबरु करा देते हैं इसी पश्चिमी उत्तर प्रुदेश के लिए एक कहावत है जो आपने भी से पहले कहीं बार सुनी होगी जिसके जाट उसी किठाट जाट जिसकी तरफ हो जाते हैं उसी की माना जाता है सियासत में बल्ले बल्ले हो गई है और इसका एक कारण ये भी है कि चौधराहट करने वाले जाट समाज की पीछे जो बाकी जातियां होती है पश्चिमी उत्र प्रुदेश की खास्तोर पर उनका रोजान क्या होगा ये भी तैह हो जाता है अब जाटलेंड की ताकत क्या है वो भी मैं आपको विस्तार से समझाने वाली हूँ लेकिन सत्ताधारी पार्टी यानि कि भार्टी जनता पार्टी के आगे विपक्ष के कौन कौन से ताकतवर चेहरे हैं ये भी जराब आप जान लीजिए मैं शुरुआत करूँगे क्योंकि पश्ची में उतरप्रुदेश की बात कर रहे हूँ तो जयनत चौदरी जो RLD से तालुक रखते हैं ये चेहरा आपने इससे पहले पश्ची में यूपे में कहीं बार राजनीती के लिहाज से देखा होगा अब जानिए कि ये वो RLD है जिनके लिए माना जाता है कि इनकी रैजनीती जाटों और किसानों के इर्द गिर्द ही हमेशा से रहे हैं लेकिन PSE यानि कि पॉलिटिकल स्टॉक एक्सचेंज के आकड़े इसको लेकर क्या कहते हैं RLD का जाट वोट पॉसेंटेज खास तौर पर पश्चिमी उत्रप्रुदेश में क्या रहा है पिछले दो लोकसभा चुनाओ में 2014 में 28 और 2019 में 3 फीसर सिर्फ 3 फीसर अभी आकड़े बताते हैं कि RLD का जो कोर वोट बैंक रहा है जाट अब उनसे लगातार खिसकते चले ज अजनिती के लिहाज से इससे पहले कई बार देखा होगा अब खास यह है कि MYसे PDA पर अखिलेश यादव खिसक गए हैं PDA यानि की पिछडा दलित अलाइंस मुस्लिम और दलित की बात इससे पहले वो करते थे मुस्लिम यादव की बात करते थे अब क्यूंकि समाजवादी पार्टी शुरू से मानती रही है कि मुस्लिम और यादव जो है वो उनका परंपरागत वोट बैंक है और यहाँ पर सबसे ज्यादा आबादी मुसल्मानों की है जो लगभग 26 पिसद बताई जाती है अब आप ये भी जानिए कि इन्हीं के बदावलत अखिलेश यादव क रहा थोड़ी आसान होती हुई जरूर दिखाई दी है इसी के लिए पी ऐसी के आकड़े से पहले क्या कहते हैं 2014 और 2019 के लोग सबाचनाओ के 63% मुसल्मानों ने 2014 में वोट किया और 2019 में ये कम हो गए 43% रह गए लेकिन अब आप यहीं पर रुख जाईए मैं किसी और चेहरे की बात करूँ क्योंकि अभी समिकर्ण बदल जाने वाला है अखिलेश यादव और इससे पहले जिन जयन्त चौदरी की मैंने बात की ना अब इनकी बात पक्की हो गई है अब ऐसा क्यूं है ये भी जरा समझे आरलडी और समाजवादी पार्टी में डील फाइनल हो गई है ये सबसे बड़ी खबर भी है पश्चिमी उतर प्रुदेश के लिहाज से जयन्त चौदरी ने अखिलेश यादव से 12 सीट मांगी लेकिन अखिलेश यादव तयार नहीं थे लेकिन 7 सीट पर वो राजी हो आरे हाला कि वो कौन सी है ये भी सामने नहीं आया अब और आसानी से आप इसे समझेंगे तो ज्यादा जाट समुदाय का जहां पर प्रभाव है वो सीट मिल गई है जैन्त चौदरी को और किसने दिये अखिलेश यादव है अब आगे बढ़ते हुए बात मायावती की करते हैं जो ये फैसला कर चुकी है कि वो अब अपने बूते लोकसभा कर चुनाव लड़ेंगे यानि कि वो इंडिया लाइंस का हिस्सा नहीं है मायावती यानि की बस्पा जिसका आपने कहीं बार सुना होगा परंपरागत जो वोट बैंक है वो दलित रहा है और इसी पश्च फिसद लेकिन ये फिर भी जादा है अब इसके अलावा देखिए बताया ये भी जाता है कि मुसल्मानों ने भी बस्पा का कुछ हद तक साथ दिया है क्योंकि मुसल्मान भी हमने देखा इससे पहले भी कई बार जो बस्पा के समथ्थर में जाते रहे हैं 2014 में 24 फिसद मु बोट किया और 2019 में ज्यांकड़ कम हुआ लेकिन फिर भी 16 फिसद मुसल्मानों ने बस्पा के लिए बोट किया अब बात करते हैं सबसे पुरानी पार्टी समझ गए होंगे मैं किसकी बात कर रहे हूँ कॉंग्रेस की अभी यूपी में कॉंग्रेस समाजवादी पार्टी के साथ गठुबंदन में हैं अब ये गठुबंदन कितना मजबूत है इसको एक हालिया घटना से जरा समझिये हाल ही में सपा प्रमोख अखिलेश यादव ने एलान कर दिया कि यूपी में उनकी कॉंग्रेस के साथ 11 सीटों पर बात बन गई है हाला कि कुछ ही देर में यूपी कॉंग्रेस ने कह दिया कि अभी तो इस मामले में बात ही चल रही है अब इसी लिए बताया जाता है कि सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन यहीं है कई नेता जिसमें शामिल है ओपी राजभर भी वो तो ये तक कह चुके हैं कि आप रुख जाएए आप देख लिजेगा ये दोनों पार्टियां साथ में चुनाव लड़ी नहीं सकती है अब क्योंकि कॉंगरेस का उत्तर पुदेश में कोई परंपरागत वोर्ड बैंक नहीं है जैसे बाकी पार्टियों का है इसलिए सीट शेरिंग का फόर्मुला थोड़ा जादा मुश्किल कॉंगरेस के लिए उत्तर प्रदेश में तो दिखाई देता है, हो सकता है, दूसरे राज्यों में इतनी बड़ी चनौती ना रहे अब हम बात करते हैं सत्ता धारी और इस वक्त आंकडों के लिहाज से सबसे मजबूत पार्टी भारतिय जनता पार्टी की और जब मैं आंकडों के लिहाज से आपको बता रहे हूं कि मजबूत पार्टी है तो अब पीएसी के ये आंकडे जानकर ये बहुत हैरान हो जाएंगे कि जाट लेंड में जाटों के एर्दगेश राजनीती करने वाली पार्टियों को पूरी तरह से धाराशाई किस ने किया है पिछले दो बार के चुनाव में इसी भारतिय जनता पार्टी ने जिनकी सरकार है मौजूदा वक्त में उत्तर पुदेश के मुखे मंतरी है योग के ओफिशल आकड़े बताते हैं अब मैंने जाटों की तो बात कर ली लेकिन सिर्फ जाट ही नहीं है पिछले दो बार के चुनाव में भारतिय जनता पार्टी दलितों को भी अपने साथ लाने में बहुत हत्तक काम्याब हुई है और इसी लिहास से भारतिय जनता पार्टी के लिए दलित जो मायावती का कोर वोट बैंक बताया जाता है आप देखे 2014 में दलित वोट करते हैं बीजेपी को 22 वी सद थोड़ा आकड़ा बढ़ता है 2019 में हो जाता है 26 वी सद आप कोशिश ये कि इसे और बढ़ाया जाए अब इन आकड़ों के साथ में मैं आपको ये बहुत कोशिश हुई थी लेकिन ये कोशिश कामयाब नहीं हो सके क्योंकि वो जानते हैं कि कैसे वहाँ पर जैन चौधरी का बहुत दब दबा है अब समीकरन ये कहते हैं कि चाहे 2022 में करिश्माई जीत हुई हो विधान सभा चुनाओं में जीत हासिल हो गई हो लेकिन ये स ही हो और फिर आपको याद होगा किसान अंदोलन हुआ उसका प्रभाव कितना पड़ेगा ये भी अब जो इस बार के यानि कि 2024 के नतीजे सामने आएंगे उसके बाद साफ हो जाएगा तो ये पश्चे में उतर पुरी बात आप चलिए शुरुवात करते हैं और बात करते ह है सबसे महत पूर्ण पूर्वांचल की सियासत में कहावत है कि दिल्ली के गदी का रास्ता अगर उत्तर पुर्देश से निकलता है तो यूपी का रास्ता पूर्वांचल से ही होकर गुजरता है अब सबसे बड़ा उधारन है नरेंद्र मोदी जो खुद इसी पूर्वांचल के वरनसी से सांसद हैं और योगी आरितनात जिनका गड़ गोरकपुर इसी पूर्वांचल में है इसलिए बीजेपी के दिगजों की भी साखदाव पर होगी अब 26 सीटो वाली पूर्वांचल के लिए PM और CM की साखदाव पर है जैसा मैंने आपको बताया तो प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का यूपी के लिए प्लान भी अपूरी तरीके से तयार हो चुका है और सबसे पहले तयार हुआ है अब भाजपा के सामने यहां मुकाबले में डटे बाकी सियासत दानों की भी बात कर लेते हैं जिनमें सबसे बड़ा नाम एक बार फिर से समाजवादी पार्टी से ही है और यह नाम है अखिलेश श्यादव का 2022 के विधान सभा चुनाव में समाजवादी पार्टी से गठ बंदन कर सुभा सपाने चुनाव रड़ा था 2022 का विधान सभा चुनाव आपको याद होगा अब इसी पूर्वांचर को जीतने के लिए OBC फेक्टर को साधना सबसे जरूरी है इसी OBC में 30 पीसद यादव है और 20 पीसद कुर्मी समुदाई के वोटर्स बताये जाते हैं अब देखिए पूर्वांचर के कई जलों में मुस्लिम वोटर किसी भी दलका खेल बनाने और विगारने की शमता रखते हैं ये माना जाता है अब ऐसे में चुकि यादव और मुस्लिम जो है वो सपा का परंपरागत वोटर माना जाता है अब इसी में कोई दूसरी कुर्मी या फिर कोई अन्य प्रभावी जाती है यो जुड़ जाती है तो फिर आप सोचिए कि राजनितिक रूप से जीत का आधार वो बन जाएगा लेकिन हाँ ओम प्रिकाश की छिटकने से अब समाजवादी पार्टी यानि की अखिलेश यादव को पूर्वांचल में बहुत बड़ा जटका लग सकता है फिर भी नतीजों का इंतजार यहाँ पर जरूर करना होगा अखिलेश यादव के बाद अब बात करते हैं बसपा क बसपा यानि की मायावती जो अपने परंपरागत वोट बैंक के साथ आगे तो बढ़ रही हैं वो भी अकेले लेकिन मायावती आगामी चुनाओ के बीच अपनी पार्टी से जुड़े हुए हर व्यक्ति को साम, दाम, दंड, भेट से दूर रहने की भी नसीहत दे चुकी ह बसपा के बाद दूसरी चुनावती ये भी है क्योंकि मायावती ने अपने भतीशे आकाश आनंद को अपने उत्तराधिकारी के रूप में और मुखे भूमिका में भी लौच कर दिया है लेकिन ये चुनाव में कितना काम आएगा ये वक्त बताएगा इसलिए ये दाव कितना सही सावित हुआ है ये भी चुनाव के जो नतीजे होंगे वही साफ कर पाएंगे अब बात करते हैं आवध की अब हाल अवध का सिर्व राम में है यो तो पूरा देश ही श्री राम की भक्ती में डूबा हुआ दिखाई देता है लेकिन चुकि आयोध्या इसी आवध रीजन का हिस्सा है तो यहां तो भाजपा क्लीन स्वीप के लिए पूरी तरह से आश्वस्त है आप मान जाईए अब राम मंदिर की भवता को 2024 के चुनाव से पहले घर घर तक पहुचाने का भी प्लान बीजपी ने तयार कर लिया है और वो कैसे किया है इसके लिए हर गाउं से लोगों को 24 जनवरी से राम मंदिर के दर्शन कराने का अभ्यान शुरू कर दिया गया है जो बहुत बड़ा चुनावी मुद्दा बनकर अब सामने आएगा तो यहां से जो चुनावी एजंडा सेट होता हुआ दिखाई दिया है उसका तोड ढूण पाना विपक्ष के लिए ना मुम्किन सा साबित होता है अब बात करते हैं कानपूर बुंदेल खंड की दो हजार चौबीस में कानपूर बुंदेल खंड शेत्र में विपक्ष को रोकने का चक्र व्यू अभी सरच दिया गया है 2014 में कानपूर बुंदेल खंड की 10 लोक सबा सीटों में से 9 पर भाजपा ने कमल खिला दिया था मुलायम सिंग यादव के प्रभाव वाली जो कन्नौस सीट है यहां से सपाध्यक्ष अखिलेश यादव की पतनी डिम्पल यादवी अपनी सिर्फ सीट बचा पाई थी बाकी सारे मोधी की आंदी में उस वक्त फुर हो गए थे अब देखें बुंदेल खंड की सियासी जमीन समाजवादी पार्टी की अगर मैं बात करूँ तो बिल्कुल ऐसा रगता है कि बंजर बन चुकी है पिछले दो लोगसबा चुनाओ की अगर बात करें तो सिर्फ बुंदेल खंड की एक भी लोगसबा सीट को बचा नहीं पाई है जीत नहीं पाई है और बीजेपी का पूरी तरह से यहाँ पर दबदबा कायम दिखाई देता है खास और पर बुंदेल खंड में हालकि भाजपा प्रत्याशी के मुकाबले विपक्ष का एक सयुक्त प्रत्याशी उतारने की कवायद भी यहाँ पर की जा रही है लेकिन उतर प्रदेश में बसपा को साथ लिये बगेर विपक्षी एकता की बार जादा प्रभावी नहीं दिखाई देती लेकिन मयावती है कि एकला चलो के रहा पर अब निकल पड़ी है और इसी लिए इंतजार करना होगा कि क्या ये सही साबित होता है लेकिन ये तो तेह है कि एक तरफ भारती जनता पाटी है जो 2024 की सियासी जमीन तयार करने में जुड़ गई है ताकि अपने सियासी किले को वो और दुरुस्त कर सके और दूसरी तरफ विपक्षी पाटिया है जो बार बार नई रणनीती से भाजुपा का मुकाबला करने को तयार दिखाई देती है और उसी का एक बड़ा उधारन है इंडिया लाइंस लेकिन ये नतीजों तया करेंगे कि किसका सपना होगा साकार और किसे करना होगा थोड़ा सा यानि कि 5 साल का और इन्तजार और इन्हीं नतीजों तक अगली बार आप से थर से मुलाकात होगी अब आपने याद कर लिया है ला किसमें बात चुनाओकर जी हां, thank you so much, see you again